Bhojpuri power star Pawan Singh, जी हाँ, इन दिनों चर्चाओं में है गोविंदा के साथ होली का जो फेस्टिवल है उसके प्रोग्राम को लेकर। हम आपको ये बता दें कि गोविंदा के साथ पवन सिंह का मिलना ये पहली बार नहीं हुआ है। इससे पहले मलेशिया में स्टेज शो हो रहा था जहां पर ये दोनों मिल चुके हैं। लेकिन हाँ, ये बात और है कि वो मीटिंग और इस मीटिंग में अंतर है। तब पवन सिंह गोविंदा से मिले थे, लेकिन इन्होंने एक दूसरे के साथ स्टेज शेयर नहीं किया था। यहाँ पर ये दोनों एक साथ डांस कर रहे हैं और वो भी पवन सिंह के गाने पे, बबुनी तेरे रंग में। इसके अलावा यहाँ पर गोविंदा का भी सॉन्ग बजेगा और उस पर भी दोनों डांस करेंगे। खैर, वैसे आप सभी जानते हैं गोविंदा बहुत ही बेहतर डांसर हैं और उनके स्टेप टू स्टेप मिलाना कोई आसान काम नहीं होता। लेकिन पवन सिंह ने भी हार नहीं मानी, उन्होंने भी जितना हो सके उतना उन्होंने गोविंदा के साथ स्टेप टू स्टेप फॉलो किया। लेकिन यहाँ पर गोविंदा को प्रेज करते हुए खुद पवन सिंह ने कहा, ये तो मेरा सपना पूरे जैसा होने वाला कोई वाकया है। पवन सिंह ने कहा कि गोविंदा के साथ डांस करना यकीनन रोमांचकारी है। वो बहुत ही अच्छे डांसर हैं और उनसे बहुत कुछ सीखने को मिला है। उनकी फिल्में देखकर हम बड़े हुए हैं और वो हमारे समय के सबसे अच्छे एक्टरों में से एक हैं। और आज उनके साथ डांस करने का एक्सपीरियंस सपना पूरा होने जैसा है। हाँ, ये बात और है कि मैं उनके जैसा बेहतरीन डांसर तो नहीं। वैसे पवन सिंह से मिलने के बाद गोविंदा काफ़ी खुश हैं। और आपको ये बता दें कि ये मुलाकात बड़ी ही प्यारी रही। यहाँ पर गोविंदा ने भी पवन सिंह की खूब तारीफ़ की और उनके के कायल हुए। यहाँ उन्होंने ये बताया, यहाँ पर गोविंदा ने पवन सिंह से ये कहा कि उनका एक रिश्ता बनारस से भी है। एक ज़माने में उनके नानी के घर बनारस ही जाया करते थे और वहाँ उनकी नानी बहुत अच्छा गाना गाया करती थी, जिसे बैठकर वो घंटों सुना करते थे। आपको बता दें कि गोविंदा का ननिहाल बनारस में ही है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।